Hello and welcome to my channel. If you are a teacher and taking online classes, checking the answer copies is that one thing you can't do away with. And this is the focal point of today's video. आज के वीडियो में हम देखेंगे, जो students की answer copies होती है, online हम उन्हें कैसे चेक कर सकते हैं? Copies चेक करने के तो बहुत तरीके होते हैं, पर इस वीडियो में हम वो चार तरीके देखेंगे, जो की बहुत ही simple है, और कोई भी इन्हें यूज़ कर सकता है. और यदि आपके पास graphic tablet है, तो ये काम और भी आसान हो जाएगा. तो आए वीडियो को शुरू करते हैं. To understand this, मैंने यहाँ पर चार files लेग हुई है, जिसमें एक PDF file है, और तीन image files है. तो सबसे पहले हम PDF file को open करेंगे, Adobe में, तो Adobe में जब आप देखेंगे, उपर ये जो toolbar है, इसमें चार options आ रहे हैं. एक आपका है comment box, दूसरा highlighter, और तीसरा ये signature pen है, तो जब हम इसको click करेंगे, तो नीचे आपको ये कुछ options देख रहे हैं. तो यदि हमको correct और wrong mark करना है, तो ये हम options select कर सकते हैं. Suppose हमने ये tick का option select किया है, तो इस तरह से हम उसको tick को size increase कर सकते हैं, और accordingly place कर सकते हैं, जैसे कोई भी question है, जो सही है, उसमें हम ये tick mark लगा सकते हैं. अब suppose हमको यहाँ पर change करना है, ये सही नहीं है, ये गलत है यदि, तो यहाँ पर हम इसको delete कर दिएंगे, और उपर जाकर ये जो cross का option है, इसको select करेंगे, और ये यहाँ पर हम लगा दिएंगे, और इस तरह से इसका size हम increase कर सकते हैं, तो यहाँ पर भी ऐसे हमने इसको लगा दिया है, अब suppose हमको कोई point बताना है, कि ये क्या है, क्या लिखा हुआ है, गलत है, तो ये एक line का option हमको यहाँ मिल रहा है, तो इस तरह से हमने इस line से इस point को highlight कर दिया है, तो ये थे हमारे कुछ एक options, एडोबी में, जो की सिर्फ sign यहाँ पर हम place कर सकते हैं, लिखने हैं, और जैसे हमको suppose marking देना है, marks लिखना है, तो ये एक option है, लिखने का, तो यहाँ आप उपर, यहाँ पर, 30 by 40, इस तरह से marking कर सकते हैं, तो इस तरह से हम marks को allot कर सकते हैं, और space file पर, और यहाँ आप जाके file में इसको save as कर सकते हैं, फोल्डर में इसको आप save कर लिए, तो ये एक तरीका था, Adobe पे copies को check करने का, ये मैंने सिर्फ एक page का आपको बताया है, इस तरीके से यदि आपके पाच्छे page याँ से जाधा pages भी हैं, तो वो यहाँ पर आप scroll down करके, उनको भी इस तरह से check कर सकते हैं, अब दूसरा है, जो ये जो image files है, इसको हम यदि paint में open करते हैं, this is your paint file, और वही चीज यहाँ पर आ रही है, तो यहाँ आपको ये pen option मिल रहा है, और यहाँ से आप इसका color select कर सकते हैं, suppose we want to write this as, this is correct, ये correct है, ये wrong है, इस तरह से हम इसमे sign बना सकते हैं, तो ये how did this come, इस तरह से जो question है, वो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, और ये मैं लिख रही हूँ tablet से, जो graphic tablet है, उसके stylus से लिखना easy होता है, यहाँ पर, माउस से यदि हम लिखते हैं, तो ये possible नहीं होता है, writing clear नहीं आती है, तो for this I am using my stylus, और यहाँ पर भी आप, जैसे कोई भी point है, आप बताना चाहते हैं, तो question mark या, जो भी annotations हम देना चाहें, वो हम इस से stylus से दे सकते हैं यहाँ पर, तो ये था आपका correction of copies on paint file, एक और file हमने यहाँ लिए है, जो की PDF image है, तो उसमें भी यदि हमें कुछ editing करना है, या लिखना है उसमें, तो pencil की help से हम इसमें यह काम कर सकते हैं, इसके अलावा, यदि हमारे पास कोई word file है, उसमें हमने यह image ले लिया है, तो word में तो बहुत easily हम करी सकते हैं, if you have the stylus pen tablet, तो भहाँ पर हम क्या करेंगे, word file में, review पर जाएंगे, start inking option select करेंगे, और फिर यहाँ पर, यह ballpoint pen option है, felt tip pen, highlighter, यह सारे option available है, तो suppose we have taken this red pen only, और फिर यहाँ पर हम लेख सकते हैं, you can see how clear the writing is coming, तो यह हमने, इस image में editing कर लिये इस तरह से, आप PDF में भी यह चीज़ कर सकते हैं, यह हमने खोल लिया है, reader पे एक PDF document है, तो यहाँ भी stylus की help से, इस पर हम लिख सकते हैं, generally not only for copies correction, otherwise भी, खईबार होता है, हमें books में कुछ points mark करने होते हैं, या फिर कोई भी PDF document में, हम कुछ points highlight करके लिखना चाते हैं, कुछ notes लिखना चाते हैं, तो उसके लिए, यह stylus से हम बहुत easily कर सकते हैं, तो इस तरह से आपने देखा, कि कैसे हम किसी भी document की उपर, कुछ लिख सकते हैं, editing कर सकते हैं, और जो answer copies हैं, उन्हें चेक कर सकते हैं, पहला हमने platform देखा, Adobe, जिसमें हमने cross और take के option को use किया, दूसरा हमने देखा paint file, paint file में हम क्या कर सकते हैं, यह जो हमारा pencil option है, इससे हम यहाँ पे tick कर सकते हैं, cross कर सकते हैं, और जो कुछ लिखना है, वो हम लिख सकते हैं, इसके लाब हमने देखा, word file में दूए, और यह जो PDF अगरे में हम editing कर रहे हैं, यह हम stylus से ही कर सकते हैं, यह mouse से possible नहीं होगा, mouse से सिर्फ हम selection कर सकते हैं, editing नहीं कर सकते हैं, उस पर हम कुछ भी लिखना हैं, तो यह दी आपको किसी PDF पर कुछ लिखना है, तो for that you will need your stylus. So these are the different ways in which you can write on PDF file and check the answer copies. I hope this information is going to help many teachers out there, because this is one thing that all of us are dealing with right now. An evaluation of answer copies is quite a hectic process for teachers. To make it easier, these checking options would prove very helpful. So this brings to the end of today's video. If you found the information useful, don't forget to give a like and subscribe to my channel if you are new here. This is Nidhi. Thank you for watching.